Guys welcome back to my channel. आज हम यहाँ पे साड़ी के लिए petticoat cutting और Stitching करना सीखेंगे। छः कली का हम यहाँ पे petticoat cutting और Stitching करेंगे। सेम ऐसे ही हम skirt भी cutting कर सकते हैं जैसे हम यहाँ पे petticoat को कट करेंगे। उससे पहले गाइस मैं बता दूं कि मैंने अपना सेकंड चैनल बनाया है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वहाँ से ज़रूर चेक कर लें। और यहाँ पे देखिए मैंने इसको यहाँ पे ऐसे फोल्ड करके बिछाया हुआ है। और ये जो मेरा साइड में मार्जिन है ये मेरा थ्री इंचज़ का मार्जिन है। ये मैंने ऊपर जो हम एक्स्ट्रा फोल्ड लगाते हैं नाड़े के लिए वो थ्री इंच का मैंने यहाँ पे लिया है। पहले हम एक स्ट्रेट पट्टी उतार लेंगे। थ्री इंच पे मैंने निशान लगाया है। दो इंच की हम यहाँ पे इसको रखेंगे, इसलिए मैंने थ्री इंच का यहाँ पे ये सीधी पट्टी कट गई है। उसके बाद हम देखिए यहाँ पे इसको ऐसे फोल्ड करेंगे। उसके बाद गाइस देखिए यहाँ पे जो मेरी कलियों की लंबाई है यानी मेरी petticoat की पूरी लंबाई है यहाँ पे वो थर्टी फोर इंचज़ है। थर्टी फोर इंचज़ के बाद और जो मेरी कमर है वो उन्नीस इंच है, उन्नीस यानी अड़तीस इंच। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले मैं ऊपर एक इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन लूँगी। ये मार्जिन मैंने क्यों लिया है ये मैं आपको बाद में बताऊंगी जब हम इसको सेट करेंगे। ये मार्जिन लेना बहुत ज़रूरी है। वन इंच का मैंने मार्जिन लिया है यहाँ पे। और जो मैंने साइड से थ्री इंचज़ की पट्टी निकाली थी वो मैंने ऊपर फोल्ड करने के लिए निकाली थी। थ्री इंच की पट्टी थी ये वाली देखिए। तो ये मेरा जब हम इसको फोल्ड करेंगे तो ये मेरी दो इंच की रह जाएगी यहाँ पे, इसलिए मैंने इंची टेप को दो इंच ऊपर की तरफ रखा है। और जितनी हमारी लेंथ है ये देखिए मेरी थर्टी फोर इंचज़ लेंथ आएगी। अगर फोल्ड करने का कपड़ा यहाँ पे बचता है तो आप एक्स्ट्रा पे निशान लगा लें, अदरवाइज़ नहीं है तो हम नीचे की तरफ फोल्ड करने के लिए एक एक्स्ट्रा पट्टी कट करेंगे। उसके बाद देखिए ये जो मेरी फोर लेयर्स हैं, ओपन एरिया है वो आपकी तरफ है और जो मेरा बंद एरिया है वो मेरी तरफ है। अब हमें कलियों की चौड़ाई कैसे निकालनी है। अड़तीस इंच मेरी यहाँ पे पूरी हिप है जो हमने कमर का साइज़ लिया है, उसमें चार इंच हम प्लस कर लेंगे, फोर्टी टू इंचज़ हो गया। और उसका हाफ कर लेंगे इक्कीस इंच, और इक्कीस इंच का हम चौथाई भाग करेंगे सवा पाँच इंच। सवा पाँच इंच पे निशान लगाया और आधे इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन लिया मैंने सिलाई के लिए। यहाँ भी मैं सवा पाँच इंच पे निशान लगाऊंगी और हाफ इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन लूँगी। अगर आपको कली निकालने का तरीका समझ नहीं आया तो आप वीडियो को दोबारा बैक करके ज़रूर एक बार ध्यान से सुन लें। और जो मैंने एक्स्ट्रा मार्जिन लगाया था हाफ इंच का, वहाँ से हम देखें यहाँ पे ऐसे निशान लगाएंगे। तो मेरी कलियाँ सेट हो गई हैं यहाँ पे। तो अब हम इनको कट करेंगे। ये मेरी कलियाँ यहाँ पे कट हो गई। अब देखिए मैं आपको खोल के दिखाऊंगी। ये जो मेरा बंद पोर्शन है ये देखिए, ये मेरी सेंटर वाली जो कली आएगी वो बड़ी कली है क्योंकि ये साइड से फोल्डेड कपड़ा था। ये मेरी दो कलियाँ हो गई हैं फ्रंट और बैक के लिए, मेन सेंटर की कलियाँ हैं। और ये देखिए मेरी चार कलियाँ हो गई, यानी छः कलियाँ हो चुकी हैं मेरी। तो हम इनको देखिए ओवरलैप करके रखेंगे। पहले सेंटर वाली कली को फोल्ड करेंगे और फिर इस वाली कली को फोल्ड करेंगे हम।
पहले इन कलियों की हमें सेटिंग करनी है, बाद में इनको स्टिच करेंगे। देखिए मैंने फोल्ड करके रख लिया इनको। अब मैं एक बार और इसको फोल्ड करूँगी, क्योंकि जो मेरा उरेब साइड होती है, जो हमें, हमने उरेब काटी होती है, वो थोड़ी कम या ज़्यादा होती है। देखिए ऊपर से जो एक इंच का मार्जिन हमने लिया था, इसको हम सेट करने में ऊपर की तरफ कट कर देंगे। ये ज़रूर लें गाइस, क्योंकि ये छोटा बड़ा होता है हमारा। तो और अब हम नीचे से भी देखिए इसको कट करेंगे। देखिए छोटा बड़ा हो गया है ना। अब हम इस साइज़ को पूरे को नाप लेंगे जितना हमें चाहिए, और फिर यहाँ पे नीचे की तरफ निशान लगा लेंगे हम। उसके बाद देखिए मैंने यहाँ पे अपनी लंबाई को अच्छे से यहाँ पे निशान लगाया, और निशान लगाने के बाद हम यहाँ पे इसको कट कर देंगे राउंड शेप में। ये cutting करनी बहुत ज़रूरी है गाइस, क्योंकि ये जो हमारा उरेब और सुरेब एरिया होता है ना, जो हम इसको कट करते हैं, एक सीधी साइड होती है और एक उरेब वाली साइड, तो ये छोटी बड़ी हो जाती है। अब मैंने इसकी सेटिंग कर ली है ना, तो अब ये छोटा बड़ा नहीं होगा। अब हम देखिए इसको कैसे स्टिच करेंगे। एक हम उरेब साइड लेंगे और एक सीधी साइड लेंगे। इसको पहले यहाँ पे पिन के साथ अच्छे से फिक्स कर लें, तो Stitching करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। जो देखिए साइड सेंटर वाली जो मेरी बड़ी कली है वो उरेब है, और जो साइड वाली छोटी कली है वो सीधी सीधी साइड से हम यहाँ पे देखिए इसको पिन के साथ फिक्स कर देंगे। उरेब साइड हम छोटी वाली कली की नहीं लेंगे, सीधी साइड लेंगे। और अब देखिए जो बड़ी कली की दूसरी साइड है वो भी उरेब है, और अब हम छोटी साइड लेंगे तो ये मेरी सीधी है। अब इनको पहले पिन के साथ हम फिक्स कर लेंगे अच्छे से, तो Stitching करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और देखिए नीचे से भी मेरी कलियाँ इक्वल आ रही हैं अब। तो ऐसे करके इन कलियों की सेटिंग करनी पड़ती है पहले कट करने के, के बाद। और अब हम मैं इन कलियों को भी यहाँ पे ऐसे ही सेट कर लूँगी। तो ये देखिए मैंने ये वाली कलियाँ भी यहाँ पे सेट कर ली हैं। अब दूसरी कली को भी मैं यहाँ पे फिक्स कर दूँगी पिन के साथ, और फिर बाद में मैं इनको स्टिच करूँगी। बाद देखिए गाइस मैंने छः की छः कलियाँ यहाँ पे पिन के साथ फिक्स कर दी हैं। अब हम इनको स्टिच करेंगे। देखिए जहाँ पे मैंने पिन लगाया है अब इजी हो जाएगा गाइस, हमें अब सेटिंग करने की ज़रूरत नहीं है। अब हमें ओनली सिलाई लगानी है, क्योंकि कलियाँ हमने पहले से ही फिक्स कर ली थी। ये देखिए हम पिन को रिमूव करते जाएंगे और इन कलियों के ऊपर सिलाई लगा। देखिए कलियाँ हमारी बराबर आ रही हैं ऊपर और नीचे से। देखिए ऐसे करके मैं दूसरे वाली कली को भी यहाँ पे स्टिच कर लूँगी। आप पिन ज़रूर लगाएं गाइस यहाँ पे कलियों को सेट करते हुए, अदरवाइज़ कंफ्यूज हो जाते हैं।
देखिए मैंने तीन कलियाँ यहाँ पे फिक्स कर ली हैं। तीन के बाद अब मैं दूसरी तीन कलियाँ भी यहाँ पे फिक्स करके आपको दिखाऊंगी। तो देखिए ये मेरी कलियाँ बिल्कुल इक्वल आ रही हैं ऊपर और नीचे से। तो देखिए मैंने दूसरी तीन कलियाँ भी यहाँ पे फिक्स कर ली हैं। अब इनको मैं साइड से यहाँ पे जॉइंट करूँगी। एक साइड से मैं इसको जॉइंट कर लूँगी और जो मेरा दूसरी साइड है हम उसको जॉइंट नहीं करेंगे, इसको हम बाद में जॉइंट करेंगे। और यहाँ पे मैं देखिए दूसरी साइड हमें फोर इंचेस का ऊपर की तरफ गैप छोड़ना है। ये मेरी एक साइड जॉइंट हो गई। अब ये देखिए मेरी सारी कलियाँ यहाँ पे फिक्स हो चुकी हैं। अब हमें ओनली इसको बंद करना है। अब हम ऊपर की तरफ ये देखिए मैंने निशान लगाया है, ये मैंने फोर इंचेस का यहाँ पे गैप छोड़ा है क्योंकि हम यहाँ से फोल्ड करेंगे कि मेरा फोर इंचेस का गैप है, यहाँ तक हम इसको स्टिच करेंगे। और स्टिच करने के बाद मैं यहाँ से इसको देखिए कैसे फोल्ड करूँगी। देखिए मैंने इसको स्टिच कर लिया है। अब हम इसको देखिए साइड से यहाँ पे थोड़ा छोटा सा यहाँ पे ऐसे फोल्ड करेंगे और इसके किनारे के ऊपर एक सिलाई लगाएंगे ताकि हमें इसे पहनने में कोई प्रॉब्लम ना हो। हम इसको साइड से इसलिए ओपन रखते हैं। अब मैं इसको यहाँ पे स्टिच कर दूँगी। स्टिच करने के बाद गाइस जो हमने पट्टी यहाँ पे कट की थी वो साइड से थ्री इंचेस वाली, हम उसको भी यहाँ पे फिक्स करेंगे। देखिए इसको स्टिच कर लिया है। अब वो वाली पट्टी लेंगे हम यहाँ पे। देखिए साइड से मैंने इसको फोल्ड कर लिया है। उसके बाद हम यहाँ पे इसको ऐसे रखेंगे उल्टी साइड से और बिल्कुल इसके राउंड में इस पट्टी को हम घुमा देंगे। पूरी राउंड में हम इस पट्टी को घुमाएंगे ताकि हम इसको अच्छे से, ताकि ये जो हमारे राउंड में है फोल्ड हो जाए। देखिए हम यहाँ पे इसको कैसे फोल्ड करेंगे, इसको ऐसे रखेंगे और इसको हाफ इंच का मार्जिन रखते जाएंगे और इसको फोल्ड करते जाएंगे और ऐसे करके इसको एंड पॉइंट तक हम स्टिच करेंगे। जो एंड पॉइंट है, जैसे मैंने यहाँ पे इस पट्टी को फोल्ड किया है, ऐसे ही मैं देखिए एक्स्ट्रा नीचे वाली पट्टी है तो मैं इसको फोल्ड कर दूँगी। यहाँ पे देखिए ऐसे इसको यहाँ पे पकड़ेंगे और इसको फोल्ड कर देंगे और इसको फिर हम बाहर की तरफ पिन के साथ में देखिए आपको फिक्स करके दिखाऊंगी और बाद में इसको स्टिच कर देंगे। देखिए ऐसे इसको फोल्ड करना है और ये जो सिलाई है हमारी वो इसके अंदर आ जाए और यहाँ पे इसको पिन लगा देंगे हम। यहाँ पे पिन लगाने के बाद हम इसके किनारे के ऊपर सिलाई लगाएंगे तो ऐसे करके ये जो हम हमने पट्टी कट की थी वो यहाँ पे देखिए ऐसे फिक्स हो जाएगी। इसको फिक्स करने के बाद हम नीचे से इसको फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए और साइड से ये मेरा ओपन रहेगा क्योंकि हम इसमें नाड़ा डालेंगे और नीचे से हम इसको फोल्ड करेंगे। जो हम जितना हमने मार्जिन लिया है उतना हम इसको यहाँ पे ऐसे फोल्ड कर दें। फोल्ड करने के बाद ये हमारा कंप्लीट हो जाएगा यहाँ पे।
देखिए गाइस, ये हमारा petticoat यहाँ पे रेडी हो गया है। अगर आपने हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Any doubts guys so you comment me and thanks for watching.